जय हिंद। Pak Media की नई नई लेटेस्ट वीडियोज़ देखने के लिए कृपया Dk Yadav news को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियोज़ को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
पाकिस्तान में लोग जो हैं वो बड़ी तनकीद कर रहे हैं अमेरिका के ऊपर कि जनाब अमेरिका ने ये जो रिसेंटली ह्यूमैनिटेरियन पाकिस्तान में क्राइसिस हुआ, फ्लड्स आए, तो सिर्फ एक लाख डॉलर क्यों मदद की?
के पुल भाग लिए। तो ये जो इसको जो होते हैं ना फ्लैश फ्लड जो है, इनकी इसकी तेज़ी बहुत होती है, खौफनाक होती है।
फसलें तबाह हो गई, हज़ारों मकान ज़मीं बोस हो गए और इस वक्त भी हज़ारों लोग खुले आसमान के तले अपनी अपने शब रोज़ गुजार रहे हैं।
यानी कि सिर्फ एक लाख डॉलर की मदद क्यों की? ये यूएस एड जिसने पाकिस्तान में ज़ाहिर बात है अरबों डॉलर लगाए हैं और आपको पता ही ये एक अमरीकी हुकूमत की जो एजेंसी है इंटरनेशनल डेवलपमेंट की। अब पाकिस्तान ये कह रहा है जी ठीक है जी, हमारे 500-600 लोग जो हैं उनकी वफ़ात हुई, कोई 900 के करीब लोग जो हैं वो ज़ख्मी हुए, पचास हज़ार के करीब लोग जो हैं वो होमलेस हुए, एक लाख के करीब पाकिस्तान में जो है वो लाइफ स्टॉक जो है वो मुतासर हुआ। तो अब बातें शुरू हो गई हैं जी कि सिर्फ एक लाख डॉलर, एक लाख डॉलर कितना बनता होगा, दो ढाई करोड़, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता। आ, तो अब आप इमेजिन कर सकते हैं कि दो ढाई करोड़ रुपया शायद उन्होंने दी है, जो असिस्टेंस दी है। आ, और आ, मुझे क्योंकि अब ये भी एक चीज़ देखने की है कि भाई दो ढाई करोड़ रुपया सिर्फ इतनी हमें असिस्टेंस मिलेगी, इतना हमारा नुकसान हुआ। अब क्योंकि हमें आदतें पड़ी हुई हैं पुराने अल्ले तल्ले कि जी इतने पैसे आ जाएंगे, इतने आ जाएंगे, इतने आ जाएंगे, वो चीज़ें तो अब नहीं होने वाली। अब वो, वो दिन तो गए, ठीक है। अमेरिका ने पाकिस्तान में अरबों डॉलर जो हैं वो दिए हैं, कभी कैरी लूगर बिल आ जाता था, कभी वॉर अगेंस्ट टेररिज्म इतना पैसा आता था। ये हमें क्यों आदत पड़ गई है कि हम ये समझते हैं कि हमें बाहर के लोग ही पैसा दें तो हम तरक्की कर सकते हैं, बाहर के लोगों के पैसे से ही हम जो है वो आगे की तरफ जा सकते हैं। ये तो बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है और बड़े दुख वाली बात है कि पाकिस्तान में एलीट तो एलीट, अब आम आदमी भी ये समझता है देखो ये हमें दे क्या रहे हैं। मतलब क्वेश्चन ये नहीं है कि वो क्या दे रहे हैं, क्वेश्चन ये है कि हम मांगते क्यों हैं। क्वेश्चन ये है कि हमें हमारे अंदर ये ये बन क्यों गई है चीज़। जैसे फॉर एग्जांपल बार बार मैं एक चीज़ कह रहा हूँ कि पाकिस्तान की जो एलीट है इसने पाकिस्तान को बोरोड ग्रोथ पे लगा दिया, बोरोड ग्रोथ कि सारा टाइम जो है वो तरक्की करनी है लेकिन किसी के पैसे से।
ज़िंदगी गुजारनी है लेकिन किसी के पैसे से, ज़िंदा रहना है किसी के पैसे से ज़िंदा रहना है। तो ये वो बॉरोड ग्रोथ है जिसके ऊपर हम चलते रहे हैं, ये हमारी हरकतें हैं जिसका नुकसान हमें जो है वो हो रहा है। आपको याद होगा फॉरेन एड अगर आप देखें तो ये हमारी जो लीडरशिप है, जो हमारी एलीट है, इनका फॉरेन एड जो है ये बड़ा ज़बरदस्त सब्जेक्ट है। ये जैसे ही गोरा देखेंगे, जैसे ही बाहर की हुकूमतें देखेंगे तो फ़ौरन जो है ना वो कहेंगे कि पैसे आ गए जब फड़ लो, ठीक है जी। और ये फ़ॉरेन एड और इंटरनेशनल एजेंसीज, ऑर्गेनाइजेशंस पाकिस्तान में जो काम करती हैं, ठीक है जी, बहुत ज़्यादा।
कराची में अभी मैं आ रहा था जब आपके प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए, देखा कि एक कार बह गई है और उसमें ख़वातीन और बच्चे थे, मना भी किया ड्राइवर को कि पानी के सरेले, आप पानी के सरेले में मत जाओ, वो डूब गए हैं। तो सो ये चीज़ें जो है ये फौरी नौइयत की होती हैं, लेकिन हमें ये पता ज़रूर है कि ये पानी का रास्ता क्या है, पानी ज़्यादा नुकसान किस रास्ते से आगे पहुंचाता है। उन रस्तों के ऊपर मौजूद जो बिल्डिंगें हैं, जो प्रॉपर्टीज़ है, जो लोग हैं, जो रहने वाले हैं, उनको भी समझना चाहिए और मुतबादल जगह हुकूमत को देनी चाहिए जितनी उनके पास है। मसलन अगर वो पाँच एकड़ या छः एकड़ के ऊपर आबाद हैं, एक बड़ी बस्ती है, तो पाँच छः एकड़ उनको मुतबादल ऐसी जगह पे फराहम करनी जो पानी के रास्ते में रुकावट न हो, कोई मुश्किल बात नहीं है। फिर बात मैं वही करूँगा, इसके लिए प्लानिंग की ज़रूरत है, कमिटमेंट की ज़रूरत है, ओनरशिप की ज़रूरत है। ये तीनों चीज़ें माशाल्लाह हमारे पास इस वक्त मौजूद नहीं है पाकिस्तान में किसी भी महकमे में। तो सो सिर्फ ये बलूचिस्तान का इशू नहीं है, ये वाक़या तो सारे आपके मुल्क में, और आपने सही कहा, right now while we are talking Ratti Gali में हुआ है, नारान में हुआ है, आपके गिलगित बल्तिस्तान के रास्ते में हुआ है, आपके शाह रेशम के हिस्से गायब कर गया पानी, तो अपने खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में हुआ है, तो ये सब जगह हो रहा है। और वजह यह है कि अगर पानी के जो कुदरती रास्ते हैं, अगर उसके बहाव को आप रोकेंगे तो ये होगा।
वो जो एजेंसीज़ हैं या तो वो अमरीकी कोलिशन पार्टनर है, अमरीकी कोलिशन सपोर्ट के ज़रिए होती थी, और जब वो पाकिस्तान में हम काम करते थे उनके लिए, अगर हमने दहशत गर्दी की जंग लड़ी तो वो हमें रीइंबर्समेंट करते थे, वो पैसा सारा जो था वो आता था, वो एजुकेशन की मद में हो, ठीक है जी, वो भी millions of billions of dollars में आया हर हर साल। मैं मतलब मुख्तलिफ स्टैटिस्टिक्स हैं, जैसे 2015 में जी 700 मिलियन डॉलर आया, 2014 में जी 600 मिलियन डॉलर आया, 2000 जो है बाकी इसी तरह हर जो है वो उसमें इतना पैसा जो है वो पाकिस्तान में आता रहा। फिर इवन कि हमें तो इलेक्शन सपोर्ट फ़ंड आता रहा कि जी पाकिस्तान में डेमोक्रेसी मजबूत करनी है, यानी कि आप इमेजिन कर लें कि हमें ये फ़ंड आता रहा क्योंकि यहाँ डिक्टेटरशिप थी, तो उन्होंने कहा इस डिक्टेटरशिप से जान छुड़ाने के लिए यार इनको जो है ना कोई पैसे दो ताकि ये अपना इलेक्शन कमीशन मजबूत कर सकें। ये तो हमारा हमारी टोटल वर्थ एंड वैल्यू है, ठीक है जी। इससे पहले जब हमारे पास फ्लड्स आए तो हमें पूरी दुनिया से मदद आती थी। अगर आपको याद हो वो एक सोशल मीडिया पे चलता था कि I think वो जो हॉलीवुड की हीरोइन है एंजेलिना जोली शायद उन्हें कहते हैं, तो उन्होंने आई वो पाकिस्तान, तो वो आके I think 2011 की बात है, पाकिस्तान में बड़े फ्लड्स थे, तो वो यूएन ने उनको भेजा, तो वो आई तो उसने तो समझा कि यहाँ यहाँ का वज़ीर आज़म जो है वो बड़ा गरीब होगा क्योंकि ये बड़े बुरे हालात बने हुए हैं। तो जब उसने देखा कि प्राइम मिनिस्टर और उस वक्त प्राइम मिनिस्टर यूसुफ गिलानी हुआ करते थे, तो उन्होंने जब देखा कि ये तो प्राइम मिनिस्टर ने मेरे दावत इस तरह की हुई है जिस तरह पता नहीं मैं क्या हूँ, ठीक है, और बड़े वी आई पी इशाई हो रहे हैं, ज़ोहराने हो रहे हैं, तो वो उसने जाके कहा कि मतलब आप एक गरीब मुल्क हैं, आपके यहाँ फ्लड्स आए हुए हैं, आबादियाँ जो हैं वो बह गई हैं, हज़ारों की तादाद में लोग मर गए हैं, और आप मुझे यहाँ पे खाने खिला रहे हैं, और मैं यूएन से आई हुई हूँ और मदद करने आई हूँ, पैसा इकट्ठा करने आई हूँ, इंटरनेशनल कम्युनिटी के आगे अवेयरनेस जनरेट करने आई हूँ कि आप क्या हैं। तो वो जो एलीट कैप्चर हम बात करते हैं ना पाकिस्तान में, उनको इस चीज़ से कोई एहसास नहीं है और ये ना ही उनको परवाह है इस चीज़ की। उन्होंने कहा जी सऊदी अरब से भी पैसा आ रहा है, उन्होंने कहा जी यूएई से भी पैसा आ रहा है, उन्होंने कहा जी टर्की से भी पैसा आ रहा है। जब फिर अर्थक्वेक आया 2008 में जब, तो पाकिस्तान में, तो उस वक्त भी पूरी दुनिया, 2005 में सॉरी, तो पूरी दुनिया से हमारे यहाँ पैसा आया और हमने वो डेवलपमेंट जो है वो फंड बनाया। मुझे एक दोस्त ने बताया कि जो कश्मीर का डेवलपमेंट का बजट था, जो कश्मीर का रीबिल्ड रीबिल्डिंग एंड कंस्ट्रक्शन का बजट था, वो इस्लामाबाद में लगता रहा।
और उनका कोई पुरसान हाल नहीं है। असल तो दुख की बात यह है, एक सैलाब तो आया, उसकी भी वजूहात तो कुदरती भी हैं और कुछ हमारी अपनी भी कोताहियाँ हैं जिसकी वजह से आज हम हर तकरीबन साल या कुछ एक दो साल के बाद सैलाब वाली सूरत हाल पैदा हो जाती है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारी रियासत जो है वो बिल्कुल बेबस नज़र आती है कि वो किस तरह जो सैलाब ज़दगान हैं किस तरह उन तक पहुँचे, किस तरफ किस तरह मदद वहाँ तक पहुँचाए। और जो हमने बड़े फ़ैन फेयर के साथ एक नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाई थी, वो भी बिल्कुल बेबस नज़र आती है। और मुझे आप यकीन कीजिए दर्जनों मैसेजेस बलूचिस्तान से ख़ास तौर पे आए कि जी हमारी हालत ज़ार पे तो कोई देख ही नहीं रहा कि क्या हो रहा है बलूचिस्तान में, हर तरफ तबाही तबाही है और जो सूबाई हुकूमत है और जो वफाकी हुकूमत है उनकी तरफ से कोई भी मदद हमें नहीं मिल रही। गो कि प्राइम मिनिस्टर ने भी दौरा किया, हमें दिखाया गया टेलीविज़न पे, उन्होंने बच्चों के और बच्चों के हाथों पे सर भी रखा, लेकिन ये सिर्फ ऑप्टिक्स हैं। अगर आप देखिए तो हकीकी मानों में ज़मीन पे कुछ नहीं हो रहा, मारूज़ी जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ़ हैं। तो ये क्यों ऐसा होता है? वो इसलिए हो रहा है, और हम सब ये बात जानते हैं, कोई मैं नई बात नहीं कर रहा, कि जब तक किसी रियासत में सियासी सूरत हाल मुस्तहकम ना हो, यकीनी ना हो, उस वक्त तक हमारे सारे ये मसाइल रहेंगे। हम न अपने इंस्टीट्यूशंस को डेवलप कर पाएंगे और ना ही हम सही मानों में पाकिस्तान में पाकिस्तान में वो खुशहाली देख पाएंगे जिसकी हम तमन्ना रखते हैं। ये बात बिल्कुल आप लोग नोट मैं क्या कहूँ, नोट आपने क्या करनी है, लेकिन मैं अब इस नतीजे पे पहुँचा हूँ कि इस वक्त एक सूरत हाल है सियासत की जो बनी हुई है, वो किसी तौर भी पाकिस्तान के लिए खुश आइंद नहीं है। और ये जो एक एक खिंचाव और तनाव सा एक आ गया है और यूँ लगता है कि अब ये अनब्रिजेबल सा मामला हो गया, ये जो गैप बढ़ रहा है, टेंशन जो है, इसको हम टैम डाउन भी नहीं कर सकते। किस तरह हम आगे बढ़ेंगे अगर रियासत में यही हमारा पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर रहेगा और इसी तरीके से टेंशन रहेगी तो हम आगे किस तरह बढ़ेंगे, किस तरह हम आ, अपना एक विज़न बनाएंगे कि हमने मुल्क को कहाँ लेकर जाना है। मुझे तो नहीं लग रहा कि हम आगे बढ़ रहे हैं, मुझे तो यूँ महसूस होता है कि हम फायर फाइटिंग कर रहे हैं अभी तक, और फायर फाइटिंग भी कर रहे हैं तो हमारे पास फायर वो इंजन्स मौजूद नहीं हैं कि हम उनसे ये फायर फाइटिंग भी कर पाएँ। हमारे यहाँ एक अजीब सा माहौल अब बन गया है।
दोस्तों, पाकिस्तान ने अमेरिका को अफगान जिहाद के नाम पर जमकर लूटा। पाकिस्तान में जब कंटेनर भर भर के डॉलर आते थे तो पाकिस्तान बड़ा खुश रहता था और सारे पैसे आतंकवादियों पर खर्च कर देता था। लेकिन अब अमेरिका ने पाकिस्तान को पैसे देना बंद कर दिए हैं, जिससे पाकिस्तान की चीख निकली हुई है। पाकिस्तान में इस वक्त आई बाढ़ से काफ़ी तबाही मच चुकी है। बलूचिस्तान की तो हाल बहुत ही ज़्यादा बेहाल है, लेकिन पाकिस्तानी गवर्नमेंट वहाँ पर भी कोई मदद नहीं कर रही। अमेरिका ने पाकिस्तान को एक लाख डॉलर मदद के नाम पर दिए हैं, लेकिन पाकिस्तानियों को एक लाख डॉलर बहुत कम लग रहे हैं, क्योंकि जिस व्यक्ति को पहले कंटेनर भर भर के डॉलर मिले उसे एक लाख डॉलर कहाँ दिखेंगे। क्योंकि अमेरिका ने अब समझ चुका है कि पाकिस्तान एक लूटने वाला मुल्क है, जिससे अमेरिका भी पाकिस्तान की दूर रह रहा है। आपकी क्या राय है, कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। जय हिंद। क्या देख रहे हैं?